दोस्तों, मैं हूँ दिनेश के वोरा। आज चंद्रशेखर आज़ाद, जिनको कि 20 दिसंबर के प्रदर्शन की वजह से 21 दिसंबर को दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। जी हाँ, दिल्ली में जामा मस्जिद के अंदर जो वहाँ पे प्रदर्शन हुए थे और कुछ टिप्पणियाँ दिल्ली की इस कोर्ट ने, अदालत ने जो दी हैं वो बहुत तल्ख और बहुत ही सख्त हैं। बहुत ज़्यादा दिल्ली पुलिस के रवैये पर नाराज़गी जाहिर की और दिल्ली पुलिस ने कोर्ट से कहा कि किसी भी प्रदर्शन के लिए इजाज़त की ज़रूरत होती है, तो जज ने कहा कि कैसी इजाज़त, आप ऐसे व्यवहार कर रहे हैं जैसे जामा मस्जिद पाकिस्तान में हो। अगर जामा मस्जिद पाकिस्तान में भी है तो भी नागरिक वहां शांतिपूर्ण प्रदर्शन कर सकते हैं। ये टिप्पणी बहुत सख्त टिप्पणी थी, बहुत सख्त थी। एक और बात के बात चल रही थी, उसके ऊपर कोर्ट ने कहा, यानी कि जज ने कहा, लोग सड़कों पर इसलिए हैं CAA के विरोध में क्योंकि जो संसद में कहा जाना चाहिए वह नहीं कहा जाता। ये सरकार के ऊपर एक बहुत ही बड़ा, देखा जाए तो एक, एक कमेंट था और सरकार इस बात से डेफिनेटली तिलमिला गई होगी। आ, जज ने यह बात भी कही कि आप अपने देश को तबाह नहीं कर सकते, संसद के भीतर जो बातें कही जानी चाहिए वह नहीं कही जाती हैं, इसलिए लोग सड़कों पर उतरते हैं। हमारे पास अपने विचार जाहिर करने का पूरा अधिकार है, लेकिन हम अपने देश को तबाह नहीं कर सकते हैं। ये टिप्पणी भी बहुत सख्त थी। अब दिल्ली पुलिस ने एक और बात पे ये कहा कोर्ट को कि जो उन्होंने वहां पे भड़काऊ भाषण दिया, तो जज ने कहा कि आप सबूत दिखाइए कि उन्होंने कौन सा भड़काऊ भाषण दिया। और दूसरी बात, अगर वो वहां प्रदर्शन कर रहे हैं जामा मस्जिद में, कोई ऐसा कानून बताए जो उस जमावड़े को, उस कांग्रेगेशन को, जो लोग इकट्ठा थे, उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल साबित करता हो, असंवैधानिक बताता हो। प्रदर्शन करना उनका कहना था कि संवैधानिक अधिकार है। एक और कमेंट किया जज ने कि आ, तुमने केवल पुलिस के ऊपर कि तुमने ड्रोन से तस्वीरें ली और आपके पास कोई रिकॉर्डिंग नहीं, तो क्या दिल्ली पुलिस इतनी बैकवर्ड है कि उसके पास रिकॉर्डिंग के उपकरण भी नहीं है, यानी कि रिकॉर्डिंग के कोई इंस्ट्रूमेंट्स भी नहीं है उसके पास। अब दिल्ली पुलिस का जब ये कहना है कि आपने कोई इजाजत नहीं ली प्रदर्शन के लिए, कि तब जज बहुत और गुस्से में थी और कहा कि कोई ऐसा चीज कानून बताइए कि जो इस प्रदर्शन को रोक सकता है, जमावड़े को रोक सकता है, इसमें हिंसा तो थी नहीं, ये तो कहीं लिखा नहीं कि आप प्रदर्शन नहीं कर सकते। और दिल्ली पुलिस को क्वेश्चन कर दिया क्या आपने संविधान पढ़ा है, प्रदर्शन करना संविधान का संवैधानिक अधिकार है एक नागरिक का। ये तो बहुत ही एक जिसे कहा जाए एक और तल्ख टिप्पणी टिप्पणी थी। और एक और बात थी, कोर्ट ने कहा कि जो चंद्रशेखर आजाद है कानून का छात्र है, कोर्ट के भीतर भी प्रदर्शन कर सकता है। वह एक अंबेडकरवादी है, अंबेडकर मुस्लिम, सिखों और मूल रूप से समाज के दबे कुचले वर्ग के करीब थे। अंबेडकर अपनी ही तरह के विद्रोही थे। हो सकता है आजाद क्या कहना चाहता था इसका एक धुंधला सा विचार उसके पास हो, लेकिन वो शायद उसको सही तरीके से रख ना पा रहा हो।
संसद के बाहर प्रदर्शन वाले मंत्री बने, कोर्ट ने कहा कि जो लोग संसद के बाहर प्रदर्शन करते थे वो भी बाद में जाके मंत्री बने हैं, मिनिस्टर्स बने हैं। लेकिन चंद्रशेखर आज़ाद की जो उनकी जो टिप्पणियाँ हैं या उन्होंने पोस्ट में जो लिखा है उसमें कहीं हिंसा वाली कोई बात है नहीं है। तो कहीं ना कहीं आज पुलिस के ऊपर जो टिप्पणियाँ हुई हैं कोर्ट की, जज की, वो बहुत ही भारी टिप्पणियाँ हैं। और अभी और एक दो दिन में इसके ऊपर वापस से बातचीत होगी और कोर्ट ने वापस से बुलाया और पुलिस से कहा कि सारी चीज़ें पेश की जाए, नहीं तो वहीं से शायद मामला रद्द भी हो सकता है। और दिल्ली पुलिस के खिलाफ जो टिप्पणियां हैं वो तो बहुत सख्त हैं। ये दरअसल सरकार के खिलाफ टिप्पणियां सारी की सारी, दिल्ली पुलिस को छोड़िए, केंद्र सरकार के खिलाफ, क्योंकि दिल्ली पुलिस केंद्र सरकार के अंडर में काम करती है। कैसा लगा आपका एपिसोड बताइएगा, फीडबैक ज़रूर देते रहिएगा। Thank you very much और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।